दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे early investing यानी शुरुआती दिनों में ही निवेश करने के फायदे के बारे में और जानेंगे कि compounding में कितनी पावर होती है जिसके कारण एक छोटी सी रकम तय समय पर जमा करके करके भी अंत में हम बहुत बड़ी पूंजी बना सकते हैं। वैसे देखा जाए तो ये सब पर्सनल फाइनेंस का एक भाग है जिसको जानकर आप अपना कल सुरक्षित कर सकते हैं। अब देखिए, निवेश तो हर कोई करता है, कोई शुरुआत में तो कोई बाद में शुरू करता है। यहाँ सबकी चाहत होती है अपनी अपनी ज़रूरतों को पूरा करना और इसी के लिए ही निवेश किया जाता है। अब चाहे आप एक गाड़ी खरीदने वाले हों या एक मकान, या फिर आप अपने रिटायरमेंट का सोच रहे हों, शुरुआत में ही निवेश करना सबसे अधिक फायदेमंद होता है। यहाँ पर हम लोग कुछ सबसे ज़रूरी निवेश की बात करें तो रिटायरमेंट और बच्चों की पढ़ाई जैसे गोल्स अधिक ज़रूरी हैं एक कार खरीदने की अपेक्षा। आप बताएं ये सही है कि नहीं? आप इसके बारे में क्या सोचते हैं, कमेंट करके बताइए। इसके अलावा एक इमरजेंसी फंड बनाना जैसे गोल्स भी बहुत ही ज़रूरी हैं। दोस्तों, अगर आपने हमारी इमरजेंसी फंड कैसे बनाते हैं वाली वीडियो नहीं देखी है तो आज ही उसे देखें, मैंने उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आपको एक पते की बात बताता हूँ, जो पर्सनल फाइनेंस है उसको काफी बढ़ा चढ़ाकर बताया और दिखाया जाता है, पर अगर आप कोशिश करें तो अपने आप ही पढ़ और देखकर उसके बेसिक्स को समझ ही सकते हैं। वैसे भी आपसे बेहतर आपकी और आपके परिवार की स्थिति भला कोई और जान सकता है क्या? अगर आपने कोई फाइनेंशियल एडवाइजर लगाया है तो हो सकता है उनमें से अधिकतर, ध्यान दें मैं सबकी बात नहीं कर रहा हूं, हाँ तो उनमें से अधिकतर जो होंगे वह आपको अपना फाइनेंशियल प्रोडक्ट बेचना चाहते होंगे और आप जैसे ही उसके पास 10 या उससे अधिक क्लाइंट्स भी हो सकते हैं। वैसे भी हर हाल में वह अपना फायदा ही पहले करना चाहेगा। इसलिए मेरी यही कोशिश है कि अधिक से अधिक लोग खुद के फाइनेंसेस मैनेज करना सीखें। आप देखेंगे कि इस फाइनेंशियल मैनेजमेंट के लिए आपको बस थोड़ी सी बेसिक मैथमेटिक कैलकुलेशन आनी चाहिए और इसके अलावा थोड़ा सा कॉमन सेंस, बस हो गया आपका काम। अगर आप चाहते हैं कि फ्यूचर में पर्सनल फाइनेंस और गोल बेस्ड investing से रिलेटेड वीडियो बनाया जाए तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं और आगे इसके बारे में वीडियो बनाया जाएगा। वैसे मुझे इस फील्ड में लगभग 12 साल से ऊपर हो गए हैं और मैंने एनएसई एकेडमी से पर्सनल फाइनेंस का एक कोर्स भी किया है, पर मेरे हिसाब से जितना थ्योरी ज़रूरी है उससे कहीं ज़रूरी होता है प्रैक्टिकल करके देखना। जब तक आप अपना पैसा कहीं लगाएंगे नहीं तब तक आप सीखेंगे कैसे? चलिए हम अपने टॉपिक पर वापस आते हैं और जानते हैं कि early investing यानी शुरुआती निवेश कितना कारगर सिद्ध होता है। आपकी आसानी के लिए हमने इसे एक एक्सेल शीट में समझाया है जिसका स्क्रीनशॉट मैं अपने इस प्रेजेंटेशन में लगाऊंगा, जिससे आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। यहाँ पर एक हाइपोथेटिकल एग्जाम्पल लिया है, पर मैं जानता हूँ ये हमारे में से अधिकतर की लाइफ में होता ही होता है। तो दोस्तों, आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएंगे कि इनमें से कौन सा आपकी लाइफ से अधिक से अधिक मैच करता है। तो स्टोरी ये है कि तीन दोस्त रहते हैं। अब हमने यहाँ पर उनका नाम रख दिया F1, F2, F3, मतलब फ्रेंड 1, फ्रेंड 2, फ्रेंड 3। 25 साल की एज में तीनों की नौकरी लग जाती है किसी कंपनी में और ये तीन मिलकर डिसाइड करते हैं कि अपने रिटायरमेंट के लिए कुछ सोचना चाहिए। ये सब मिलकर तय करते हैं कि अगले साल यानी अपने 26वें वर्ष के बाद हम तीनों हर महीने 1000 या फिर साल के 12,000 रुपए पीपीएफ जैसे प्रोडक्ट में इन्वेस्ट करेंगे अगले 35 सालों तक, मतलब अपने रिटायरमेंट तक। तो हो गई बात, पर मनुष्य का स्वभाव तो अलग-अलग होता है। अब F1 ने, यानी जो पहला दोस्त था, उसने शुरू से ही 12,000 रुपए सालाना निवेश करना शुरू कर दिया, पर 15 सालों के बाद तनिक जिम्मेदारी बढ़ने के कारण वह आगे कंटिन्यू नहीं कर सका और अपना अभी तक का कुल निवेश पीपीएफ में ऐसे ही छोड़ दिया। हालांकि 15 सालों के बाद भी उसने हर अगले 5-5 सालों के स्लॉट में पीपीएफ को कैरी फॉरवर्ड कराया, पर उसने जो पैसा जमा किया वो केवल 15 साल तक ही जमा किया। अब चलिए बात करें F2 की, तो उसने सोचा कि यार अभी तो जॉब लगी है तो जिंदगी के मजे लेना चाहिए। और हम में से अधिकतर लोग ऐसा ही सोचते हैं कि भाई शुरुआती जॉब लगी है, ये क्या निवेश विवेश और इन्वेस्टमेंट करना है, सारा पैसा हम लोग अपने खर्चे पानी में उड़ा देते हैं। तो उसने शुरुआती 15 साल जिंदगी के मजे लिए और कुछ भी निवेश नहीं किया। पर 15 साल बाद उसे ध्यान आया कि अब तो काफी देर हो रही है और उसे निवेश को शुरू करना चाहिए, इसलिए उसने 41वें साल से निवेश करना चालू किया। पर वह केवल 15 साल निवेश कर सका और बाकी के 5 साल उसने पीपीएफ को कैरी फॉरवर्ड करा लिया, पर नया कुछ जमा नहीं किया। तो कुल मिलाकर इसने भी कुल निवेश जो किया वो 15 सालों तक ही किया, लेकिन आगे के 5 साल उसने वही पैसे को कैरी फॉरवर्ड किया। अब चलिए बात करें तीसरे दोस्त की। अब तीसरा दोस्त थोड़ा शातिर था और उसने सोचा कि मैं पहले 10 साल जिंदगी के मजे लूंगा और बाकी के 25 साल लगातार 12,000 रुपए सालाना इन्वेस्ट करूंगा। तो उसने अपने सोचे अनुसार अगले 25 सालों तक लगातार इन्वेस्ट किया। तो देखिए, जहां बाकियों ने 15-15 साल किया, वो तीसरे दोस्त ने 25 साल इन्वेस्टमेंट किया। तो अब चलिए कुछ समीकरण देखते हैं। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो F1 है उसने कुल पैसा इन्वेस्ट किया अपने 15 कंट्रीब्यूशंस में 1,80,000 और कुल समय तक वो इन्वेस्टेड रहा लगभग 35 साल। वहीं जो दूसरा फ्रेंड F2 था वो भी 1,80,000 उन्होंने इन्वेस्ट किया कुल, और उसका कुल कंट्रीब्यूशन 15 था, मगर वो कुल टाइम इन्वेस्टेड था 20 साल, यानी पहले से 15 साल कम। और तीसरा फ्रेंड जो F3 था उसने जो कुल पैसा इन्वेस्ट किया वह 3 लाख इन्वेस्ट किया, यानी बाकी सबसे ज्यादा, और उसका कुल कंट्रीब्यूशन रहा 25 और कुल समय इन्वेस्टेड रहा 25 साल। तो आपने देखा कि F3 ने सबसे अधिक पैसा इन्वेस्ट किया। अब आपसे एक क्वेश्चन है कि 60 साल का होने के बाद इन तीनों फ्रेंड्स यानी F1, F2, F3 में किसको सबसे अधिक पैसा मिलेगा? अगर आप सोच रहे हैं कि F3 क्योंकि उसने बाकी से अधिक इन्वेस्ट किया, तो आप गलत हैं। देखिए, यहाँ हमने अपने कैलकुलेशन के लिए 8% का रिटर्न कंपाउंडेड माना है। आप हाल के पीपीएफ इंटरेस्ट रेट पर ना जाएं, ये केवल एक अप्रोक्सीमेशन है कि 8% का कंपाउंडेड रिटर्न माना गया है और अब रिजल्ट्स आपके सामने हैं। तो आप देख सकते हैं कि F1 ने एक लाख अस्सी हजार रुपए इन्वेस्ट किए और कुल समय इन्वेस्टेड रहा 35 साल। तो उसका 35 साल के बाद में रिटर्न मिलता है 16.3 लाख। वहीं जो फ्रेंड F2 है उसने भी एक लाख अस्सी हजार इन्वेस्ट किए कुल अमाउंट, लेकिन 20 सालों के बाद यानी उसका कुल जो इन्वेस्टेड टाइम रहा वो 20 साल रहा, उसके बाद में उसको कुल रिटर्न मिला 5.1 लाख। और वहीं तीसरे फ्रेंड जिसने इन तीनों में सबसे ज्यादा इन्वेस्ट किया था यानी 3 लाख रुपए, और उसने कुल 25 साल तक इन्वेस्टमेंट किया था, उसको मिले लगभग 9.6 लाख। तो ये रिजल्ट्स आपको थोड़ा शॉकिंग लगा होगा। ये होता है power of compounding और early investing का परिणाम, जिसके कारण F1 ने शुरुआत में ही निवेश करके 16.3 लाख की दौलत खड़ी कर ली। इसमें एक चीज जरूरी है, वह सबसे लंबा निवेशित भी रहा, जिसके कारण उसके रिटर्न्स कई गुना बढ़ गए। यहाँ compounding से मतलब है कि आपके मूलधन पे पहले साल का प्रॉफिट जोड़कर अगले साल कुल अमाउंट पर रिटर्न मिलता है, तो उसके अगले साल वो कुल अमाउंट पर रिटर्न मिलेगा। तो यही होती है compounding. आपका पैसा जो है वह multi fold बढ़ जाता है। अब जैसे जैसे आप लंबे समय तक निवेशित रहते हैं तो आपको आश्चर्यजनक रूप से फायदा होता है, जैसा आपने इस एग्जाम्पल में देखा। आप देखेंगे कि अधिकतर लोग के लिए यह फार्मूला सबसे सही होता है। यह फार्मूला है कमाई माइनस खर्चा बराबर निवेश। इसका मतलब है खर्च करने के बाद जो भी बचता है उसे निवेश कर देते हैं। पर मैं चाहूंगा कि आप अपना रवैया बदलें और इस फार्मूला को ऐसे देखें। देखिए, कमाई माइनस निवेश बराबर खर्चा, मतलब पहले निवेश करें गोल बेस्ड, यानी गोल के हिसाब से अपना निवेश करें। गोल आपका कुछ भी हो सकता है, पहले वो तैयार कर रहे हैं। आप चाहे गाड़ी खरीदना है आपको, चाहे तो ट्रिप पे जाना है कहीं विदेश ट्रिप पे, या फिर कोई मकान खरीदना है, हर चीज़ का एक गोल बनाएं, उसके हिसाब से निवेश करें और उसके बाद जो बचता है उसे खर्चे की तरह यूज करें। तो यही था शुरुआती निवेश के फायदों के बारे में। और अगले वीडियो में हम लोग compounding और CAGR यानी कंपाउंडेड एनुअल ग्रोथ रेट के बारे में बात करेंगे। आशा करता हूं ये वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी और आपको इससे बहुत कुछ सीखने को भी मिला होगा। हमें कमेंट करके बताएं कि आप पर्सनल फाइनेंस से रिलेटेड और क्या जानकारी चाहते हैं। ऐसे ही निवेश से संबंधित इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल instanivesh को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।